आप सबों का हार्दिक स्वागत है आपका प्यारा channel AtoZ study point पर। आज हम चर्चा करेंगे कि जॉब आफ्टर CTET 2024, यानी आप सीटेट पास करने के बाद कैसे आप जॉब प्राप्त करेंगे और शिक्षक पात्रता परीक्षा पास करने के बाद मिलेगी इन स्कूलों में जॉब। तो जान लें चयन की पूरी प्रक्रिया। तो दोस्तों अगर चैनल पर नए हैं तो अभी सब्सक्राइब कर लें न्यू न्यू अपडेट पाने के लिए। जैसा कि आप जान रहे हैं कि जॉब आफ्टर सीटेट इन 2024, तो शिक्षक बनने की एक नौकरी सबसे बेहतर करियर विकल्प में से एक मानी जाती है। इसलिए हर वर्ष लाखों अभ्यर्थी शिक्षक बनने के लिए सीटेट परीक्षा में शामिल होते हैं। ऐसे में अधिकांश अभ्यर्थियों के मन में यह सवाल उठता है, क्या सीटेट पास करने के बाद उन्हें शिक्षक की नौकरी मिल जाएगी? तो सीटेट परीक्षा पास करने के बाद हम क्या कर सकते हैं, आइए जानते हैं। दोस्तों क्या है सीटेट परीक्षा? तो केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड द्वारा सीटेट परीक्षा का आयोजन साल में दो बार किया जाता है और यह परीक्षा केंद्र सरकार द्वारा संचालित किए जाते हैं और इसमें से नवोदय विद्यालय तथा आर्मी पब्लिक स्कूल में योग्य शिक्षकों की भर्ती के लिए उम्मीदवारों की पात्रता निर्धारित करने के लिए आयोजित की जाती है। दोस्तों तो इस परीक्षा में दो पेपर आयोजित किए जाते हैं। तो अभ्यर्थी कक्षा एक से पाँच तक के शिक्षक बनने के लिए पेपर वन का इस्तेमाल करते हैं और पेपर टू वही की बात करें कि जिसमें टीचर सिक्स टू एट का अध्ययन करेंगे, सिक्स टू एट का टीचर बनेंगे, वो पेपर टू का आपको एग्जाम लिखना होगा। और बात करें कि पेपर वन में पांच खंड होते हैं, जिसमें से बाल विकास, शिक्षा शास्त्र, भाषा वन और टू होते हैं, पर्यावरण अध्ययन, गणित जैसे विषय शामिल होते हैं। और वही पेपर टू की बात करें तो इसमें भी पांच खंड होते हैं, जिसमें बाल विकास, शिक्षा शास्त्र, भाषा वन, भाषा टू, सामाजिक अध्ययन, सामाजिक विज्ञान और ऐसे ही सब्जेक्ट इसमें दिए रहते हैं, जिसमें गणित और विज्ञान भी शामिल हैं। आपको बता दें कि शिक्षक बनने के लिए क्यों जरूरी है सीटेट सर्टिफिकेट। तो एनसीटीई के द्वारा जारी की गई नियमों के अनुसार केंद्रीय स्कूलों में शिक्षकों के पद पर भर्ती के लिए अभ्यर्थी को सीटेट पास करना अनिवार्य है। यानी कि यदि आप सीटेट परीक्षा पास कर लेते हैं तो आप केंद्र सरकार द्वारा संचालित स्कूलों तथा शैक्षणिक संस्थाओं में शिक्षक बनने के पात्र हो जाते हैं। आपको बता दें सीटेट क्वालिफाई करने के लिए सिक्सटी परसेंट आपको नंबर चाहिए और इसी में से ओबीसी, एससी, एसटी के लिए 55% अंक लाना अति आवश्यक है, तभी आप क्वालिफाई माने जाएंगे। और ये सर्टिफिकेट की वैलिडिटी दोस्तों आजीवन कर दिया गया है, इसे जरूर याद रखें। दोस्तों आखिर क्वेश्चन कैसे पूछे जाते हैं उसकी भी चर्चा करेंगे। तो ये रहा आपका क्वेश्चन। ये देख लें दोस्तों, क्वेश्चन आपके पास है कि एक बच्चा अपने बाएं हाथ से लिखता है और उसके हाथ उसके साथ काम करने में सहज है, उसे होना चाहिए। तो ये आपके पास चार ऑप्शन है। तो इसमें से दोस्तों सही आंसर क्या होगा आप बता सकते हैं। तो देखिए अगर आप क्वेश्चन को नहीं समझ पा रहे हैं तो कोई बात नहीं है, लेकिन सीटेट क्वेश्चन में अधिकतर क्या देखा जाता है, जहां भी हतोत्साहित रहे तो वो आपका आंसर गलत होता है, इसको आप काट दीजिए। और बाएं हाथ से लिखवाया गया है, ये देखिए ये प्रेस देने वाली बात है, तो इससे काम नहीं करवाएंगे।
ये भी ऑप्शन आपके लिए गलत होगा। चिकित्सा सहायता लेने के लिए भेजें, तो ये चिकित्सा सहायता लेने के लिए हम एडवाइस लेने के लिए बच्चे को नहीं भेजेंगे। तो दोस्तों आपका ऑप्शन नंबर सी आपके लिए सही रहेगा, क्योंकि एक बच्चा अपने बाएं हाथ से लिखता है तो उसे क्या दिक्कत है, कोई दिक्कत नहीं है, और उसके साथ काम करने में सहज है, तो उसे होना चाहिए क्या, उसकी प्राथमिकता की अनुमति दें। तो ये आपका आंसर ऑप्शन नंबर सी आपके लिए दोस्तों सही रहेगा। ऐसे ही क्वेश्चन अधिकतर सीटेट एग्जाम में पूछे जाते हैं। दोस्तों आते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट पर। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें दोस्तों, देख रहे हैं निम्नलिखित में से कौन सा प्रतिभाशाली होने का संकेत नहीं है। यहाँ पर निगेटिव चीज़ को पूछा गया है, तो जिज्ञासा तो होनी चाहिए, रचनात्मक भाव तो होनी चाहिए, अतिरिक्त पढ़ने में रुचि भी होनी चाहिए। तो दोस्तों साथियों के साथ खराब संबंध, ये जो है ये निगेटिव वर्ड है, तो ऑप्शन नंबर सी आपके लिए दोस्तों सही रहेगा। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन को देख रहे हैं कि बुद्धि का एकल कारक सिद्धांत किसके द्वारा दिया गया था? अल्फ्रेड बिनेट के द्वारा, फ्रीमैन के द्वारा या थॉर्नडाइक के द्वारा, या इनमें से कोई नहीं। अगर आप जान रहे हैं दोस्तों तो जल्दी से कमेंट करके बताएं कि आंसर इसका क्या होगा। तो दोस्तों बुद्धि का एकल कारक का सिद्धांत दिया गया है अल्फ्रेड निबी के अनुसार, तो ऑप्शन नंबर दोस्तों ए आपके लिए सही रहेगा, इसे जरूर याद रखें। नेक्स्ट क्वेश्चन को देख रहे हैं कि रचनात्मक बच्चे की निशानी उसकी होती है, क्या होती है? बुद्धिमत्ता होती है, रचनात्मक तो होता है, या जन्मदिन मुबारक हो, या अच्छी यादाश्त होता है। तो ये चार ऑप्शन में से आपको बताना है सही आंसर क्या होगा। तो सही आंसर होगा option number C is right answer. Next question को देख रहे हैं दोस्तों, ये खाली जगह है, प्राथमिक समाजीकरण की संस्था है, जबकि खाली जगह है द्वितीय समाजीकरण का कारक है। दोस्तों ऐसे ही सीटेट क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जा रहे हैं। तो ऑप्शन क्या होगा? परिवार पड़ोस, परिवार किताबें, स्कूल धर्म या स्कूल समकक्षी। तो दोस्तों आप आंसर भी चुन लिए होंगे, तो करेक्ट आंसर होगा आपका option number B is right answer, क्योंकि परिवार जो है वो प्राथमिक समाजीकरण की संस्था है, जबकि किताबें जो हैं द्वितीय समाजीकरण की कारक है। दोस्तों अगर आज का क्लास दोस्तों आपके लिए काफ़ी अच्छा रहा तो इसी तरह न्यू न्यू अपडेट पाने के लिए दोस्तों अभी चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेयर करें। मिलते हैं दोस्तों न्यू क्लास में न्यू क्वेश्चन के साथ। प्रत्येक दिन आपके लिए सीटेट से जुड़े हुए क्वेश्चन, विभिन्न प्रकार के क्वेश्चन लेते आएंगे जो कि आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। मिलते हैं दोस्तों न्यू क्लास में। Thank you.